मोदी की गारंटी है साथियों जब मोदी ऐसे ब्रस्टाचारियों पर एक्षन लेता है तब ये लोग तरह तरह के बाहने बताते हैं ये लोग जांच से भाग रहे हैं क्योंकि लोग अपने कारणा में जांते हैं जी एम एम और कॉंग्रेस ने आदिवासियों को सिर्फ और सिरफ वोट बैंक ही समझा है जारखन में इतने जनजातिय परिवार है इतने प्रतिभाशाली नवजबान है ये लोग उनको कभी आगे नहीं बढ़ाएंगे ये इसलिए नहीं कर पाते हैं क्योंकि परिवारबादी अपने ही परिवार की सोचते हैं जबकि मोदी जो भी कर रहा है वो आपके भविश्य के लिए कर रहा है आपके बच्चों के भविश्य के लिए कर रहा है आप मुझे बताईए ये जेमेम को चलाने वाले जो लोग है एक ही परिवार के हैग नहीं है एक ही परिवार के हैग नहीं है वो अपने बच्चों का भला करेंगे क्या आपके बच्चों का भला करेंगे उनको अपने बच्चों की चिंता है कि आपके बच्चों की चिंता है यह मोदी है आप ही मेरे परिवार्जन है आपके बच्चों का भविश यह मारी कारणटी है साथियों धनबाद और आसपास का एक खेत्र उद्यम्यों और समीकों का खेत्र है लेकिन मोदी आपके लिए जो भी योजना बनाता है ये इंडी गड़बंदन वाले उसका विरोध करते हैं क्या फिर उसमें अड़ंगे डालते है कोरोनकाल में हमने मुप्त राशन की योजना शुरू की लेकिन इंडी गड़बंदन के लोग इसका भी विरोध कर रहे हैं इंडी गड़बंदन वाले चाहते हैं कि मुप्त आनाज देने वाली योजना बंद कर दी जाए आप मुझे बताईए भाई गरीब के घर का चूला जलता रहना चाहिए के नहीं आप मुझे बताईए चूला जलता रहना चाहिए के नहीं आप मुझे बताईए गरीब का बच्चा पेट भनने के बाद ही सोना चाहिए के नहीं सोना चाहिए क्या गरीब की सेवा मोदी को करनी चाहिए के नहीं करनी चाहिए ये इंडी गट बंदन वाले कितना ही दबाव बना ले लेकिन ये मोदी न जुकने वाला है न खटने वाला है ये मुपतन आज वाली जो गरीबों की योजना है न वो मोदी चालू रखेगा आगे भी चालू रखेगा ताकि गरीब के घर का चूला जलता रहे साथियों यहाँ जारखन क्या नेक भाई बहन दूसरे राज्यों में काम के लिए जाते हैं मेरे यहाँ गुजरात में तो मेरा बहुत लोगों से मिलना होता था मैं कभी सीमा पर जाता हूँ तो वहाँ पर भी काम करने वालों में मुझे मेरे जारखन के भाई बहन मिल जाते हैं ऐसे साथियों को उनको भी जहां हो वहाँ मुप्त राशन मिलता रहे हमने इसका भी इंतजाम किया हमने एक देश एक राशनकाड योजना बनाई है हम मेरे मज़्दूर साथियों को किसी नई जगह पर जाने पर नया राशनकाड नहीं बनाना पड़ता साथियों भारत को विक्सित बनाने में नारी शक्ती की महत्वप्ण भूमिका होने वाली है और मैं देख रहा था जब मैं फ़ुली जीप में आ रहा था जितनी मात्रा में माताए बहने आचिरवाद दे रही थी यह अधुत रश्य था इतनी बड़ी तादाद में माताओ बहनों का आना वो भी अभी तो खाना खाना या पकाने का टाइम होता है तब आकर के मोदी को आथिरवाद देने के लिए आ जाएं ये कितना बड़ा प्यार है साथियों ये माता हो बहनों के सेवा बीते दर्स वर्षों में टॉइलेट हो गैस कनेक्शन हो बहनों की ऐसी अनेक समस्यों का समाधान भाजपा ने किया है भारतिये जनता पार्टी ने किया है उजवला की लाभारती बहनों को बहुत सस्ता गैस सिलिंडर भी भाजपा सरकार ही दे रही है अम्बोदी पानी की समस्या का समाधान करने में जूटा है लेकिन यहां इंडी गड़बंदन की सरकार इस काम को भी रोक रही है इतने साल बाद भी जारखन में जल जीवन मिशन का करीब करीब पचाच प्रतिशत काम पुरा नहीं हो पाया है जारखन की इंडी गड़बंदन की सरकार यहां गरीबों के पक्के घर बनाने में भी रोड़े अटका रही है और अभी बाबुलाल जी ने बखाया उसमें भी मलाई खा जाते हैं साथियों इंडी गड़बंदन की सरकार विकास विरोधी हैं जनता विरोधी हैं यह लोग जनता का हक चीनकार सरकार में मौज करने के सिवाएं उनके पास कोई बीजन नहीं है जबकि मोदी की कोशिश है कि आपका अधिकार सीधे सीधा आपको मिले आईश्मान भारत के तहट मुप्त इलाज होता है तो सीधा पैसा अस्पताल को पहुँच जाता है पी-एम किसान सन्मान निदी सीधे मेरे किसानों के बैंक खाते में पहुँच जाते हैं SC-ST समाथ के विद्यारतियों की स्कॉलर सीप कोई बिचोलिया नहीं कोई कटकी कंपणी नहीं कोई मलाई खाने वाला नहीं सीधे सबके बैंक खाते में पैसे पहुंच जाते हैं मंदरेगा की मद्दूरी सीधी बैंक खाते में आती है गैस सिलिंडर की सबसीड़ी सीधी बैंक खाते में आती है मोधी के ऐसे ही कामों ने इंडी गड़बंदन के बिचोलियों का कमिशन बन कर दिया है अब मुझे बताईए जिनकी एक कमिशन बंद हो गए है तो मोधी को गाली देंगे के नहीं देंगे देंगे के नहीं देंगे मोधी पर गुसा करेंगे के नहीं करेंगे भांती भांती का जुट पहलाएंगे के नहीं पहलाएंगे पानी पी पी करके गालिया देते हैं लेकिन उनकी एक भी गाली मुझ तक नहीं पहुंचती है क्योंकि आपके आशिरवाद की इतनी मजबुत दिवार है कि एक भी गाली मुझ तक नहीं पहुंचने देती है और इसलिए मैं आपको नमन करता हूँ और भाईयों भाईयों मेरा पक्का विश्वास है मेरा इस देश की जनता पर विश्वास है इस देश के गाव गरिब किसान पर विश्वास है इस देश की माता और बहन और नवजवान पर विश्वास है और मेरा विश्वास है कि लोग जितना किचड़ उचा लेंगे जितना जादा किचड़ उचा लेंगे उतने ही जादा कमल खिलेंगे साथियों आदिवासी कल्यान और आदिवासी समाज की भागेदारी को बढ़ाना भाजपा सरकार की प्रात्विक्ता है इसका सबसे बड़ा प्रमाण तो अलग जार्खन राज का निर्माण ही है ये भाजपाई हैं जिसने अलग आदिवासी कल्यान मंत्रारे बनाया और बीते दस वर्ष में इसके बजेट में फाज गुना बढ़ोतरी की आदिवासी समाज में भी सबसे पीछडी जनजात्यों की पहली बार सूद लेने वाली कोई पार्टी है तो उस पार्टी का नाम भाजपा है मैंने जार्खन सही इन जनजात्यों की विकास के लिए 24,000 करोड रुप्य की पी-म जन्मन योजना शुरू की थी इसके तहट आदिवासी परिवारों के घर बन रहे हैं दूसरी सुविधाएं बन रही हैं रोजगार के साधन बन रहे हैं इसका लाप हमारे जार्खन की बैगा, बिरहौर, बिरजिया, कोरवा, परहिया, सवारा ऐसी छोटी-छोटी-छोटी आखरी छोर पर बैटी वी मेरे जनजातिय भाई बहनों को इसका लाब मिल रहा है ये बाजपाल सरकारी हैं जिसने भगवान बिर्शा मुंडा का संग्रहालय बनाया उनके जनव दिवस को राष्ट्रिय जनजातिय गवरों दिवस गोशित किया साथियों हर गरीब का सपना ही और आप लिख लीजिए आपका सपना आपका सपना ही मोदी का संकल्प है मैं खुद दिन रात इसलिए खपा रहा हूं ताकि देश में गरीबों की मुश्किले कम हैं जितनी कम हो मैं उसके लिए कुछ न कुछ करता रहा हूं मेरे देश के गरीब गरीबी से जल्दी से जल्दी भार निकले बिते दस साल में देश में पचीश करोड गरीब गरीबी से भार आये हैं जब उन पचीश करोड भारतियों की गरीबी दूर हो सकती हैं तो जो अभी भी गरीबी में जी रहा है मोदी पे परोजा किजिए आपकी गरीबी भी जाएगी मोदी का संकल्प है विख्सित भारत के लिए विख्सित जारखन आप लोग यहां से जाएंगे तो मेरा एक काम करेंगे मेरा एक काम करेंगे ऐसा नहीं हाथ उपर करके बताईयो तो मानो मेरा काम करेंगे पक्का करेंगे यहां से जाने के बाद अपने घर के आसपाथ गाओं में महले में जो भी लोग हैं उनके पात जाएगा जो आज रेली में नहीं आप आए उनके पाद जुरूर जाईएगा और उनसे कहिएगा कि मोदी जी धनबाद आये थे मोदी ने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुँचा देंगे हर गर में प्रणाम पहुँचा देंगे एक बार फिर आप सभी का इतनी ये तभी लग रहा है जब मोदी की गारंटी पर देश भरोसा कर रहा है मैं सबसे पहले सौम्यता के धनी अत्यंत सरल मेरे बहुत पिराने मित्र बाबुलाल जी का धनवाद करता हूँ कि आज उन्होंने मुझे आपके बीच में से निकाल करके आप सबके दर्शन करने का सवभाग्य दिया मैं इसले उनका आभारी हूँ और जब मैं आप सबके दर्शन कर रहा था तो बहुत पुराने पुराने चहरे जिनके साथ मुझे संगशन में काम करने का सवभाग्य मिला है ऐसे सब पुराने साथियों को आज मुझे नीकट जाकर के प्रणाम करने का आउसर मिला मैं सबसे पहले आप सबकी माफी मांगने आ चाहता हूँ आप सबकी छमा मांगना चाहता हूँ छमा इसलिए कि जो पैंडाल हमने बनाया है वो बहुत छोटा पड़ गया और बड़ी मुश्किल से पांच परसंट लोग पैंडाल में है और नाइंटी फाइव परसंट लोग बहार दूप में तप रहे हैं यह जो दूप में तप रहे हैं आपको जो अस्विदा हुई इसके लिए मैं शमा मांगता हूँ लेकिन इस धूप में भी तप करके आप जो हमें आशिरवाद दे रहे हैं कार्य करने की एक नई उर्जा और प्रेना दे रहे हैं आप सब को जारखंड के मेरे प्यारे भाईयों भेनों आप जो तप कर रहे हैं न यह तप मैं बेकार नहीं जाने दूँगा मैं विकास करके ब्याज समेत यह आपकी तपस्या को लोटा हूँगा यह मैं आपको गारंटी देता हूँ मैं विकास कर रहे हैं इससल भी ओप मैं झाझा हैं इसस्या हैं अभाँ झाल झाल कभी कभी मैं सोचता हूँ कि पता नहीं कितने जन्मों का पुन्य होगा मुझे जो आप मुझे इतना प्यार इतना आशिरवाद दे रहे हैं आप मुझे बताईए आप जो मुझे इतना प्यार देते हैं इतना आशिरवाद देते हैं क्या मैं आपके लिए जिन्दगी खपाऊंगा के नहीं खपाऊंगा आपकी भलाई के लिए जिऊंगा के नहीं जिऊंगा शरीर का काण काण समय का पल पल आपको समर्पित करूंगा के नहीं करूंगा आपको विश्वाथ है न यही मोदी की गारंटी है मेरे भायों भनो अभी मैंने सिंद्री खाद कार खाने को जो फिर से शुरू करने की गारंटी दी थी साल दो हुजार अठारा में मुझे सिंद्री के इस खाद कार खाने का सिलान्यास करने का सवभागे मिला और आज सिंद्री के इस खाद कार खाने का लोकारपन हो गया आप मुझे बताईए साथियों क्या आपने सोचा था कि एक कारखाना एक दिन फिर से शुरू हो जाएगा सब लोग निरास हो चुके थे ना सबने मान लिया था बद हो गया ताला लग गया लग गया माना तक नहीं माना था लेकिन यह मोदी तो है जिसकी गारंटी में दम है और इसलिए जिसकी आशा भी आपने छोड़ दी थी उसमें भी उर्जा भरने के लिए आपने मोदी को काम दिया है इस खाज कारखाने से यहां युवाओं के लिए हजारों रोजगार के नए आउसर बनेंगे इस खाज कारखाना से पुर्वी भारत के किसानों को बहुत लाब होगा साथियों भाजप का मतलब है भाजपा का मकसद है और वो है विकास विकास तेज विकास जबकि कॉंग्रेस हो या उसके सहयोगी दल वो विकास के सबसे बड़े दुश्मन है अब देखिये उस्ता मैं उधान आपको याद कराता हूं नौर्थ कर्णपुरा का बिजली का कारखाना यह बहुत बड़ा उधान है इसका पिछली सदी के अंत में अटल विहारी बाजपई करके गए थे लेकिन फिर कॉंग्रेस की गोटाले बाज सरकार आई और इस प्रोजेक्ट पर ताला लग गया 2014 में मोदी ने इस प्रोजेक्ट को फिर से जिन्दा करने की गारंटी दी थी आज इस बिजली कारखाने से अनेकों घर रोशन हो रहे है मोदी ने उन गरिबों की भी चिन्ता की है जिनके घर पहले बिजली कनेक्शन नहीं था सवभागी योजना से हाँ धनबाद में भी करीब एक लाख गरों में पहली बार मुप्त बिजली कनेक्शन लगा है इसलिए तो देश कह रहा है इसलिए तो देश कह रहा है जहां दूसरों से उमिद खत्म हो जाती है वहां से मोदी की गारंटी शुरू होती है साथियों जारखन के आप लोग मोदी की ऐसी अनेक गरंटियों के गवाँ है जो बीते वर्षों में पूरी हुई है देवगहर में जारखन के दूसरे एरपोर्ट का सलान्या मैंने दोहजार अठारा में किया था साल दोहजार बाईस में इसके लोकारपन करने का आउसर भी आपने मुझे ही दिया साल दोहजार अठारा में ही मैंने जारखन के पहले एम्स की आधार तिला रखी थी और दोहजार बाईस में इसका लोकारपन भी आपके ये सेवक मोदी ने किया आज जारखन देश के उन राज्यों में है जहां रेलिवे का शत्त प्रतिशत बिजली करण हो चुका है जारखन को अब तक तीन आधुनिक मेड इन इंडिया बंदे भारत ट्रेने मिल चुकी है कुछ दिन पहले ही अमरित भारत स्टेशन योजना के तहट जारखन के 27 रेलिवे स्टेशनों के आधुनिक करण पर काम शुरू हुआ है एक साथ 27 रेलिवे स्टेशन पिछले सोथाल में ये काम नहीं हुआ होगा 25 फरवरी को ही जारखन में अस्पतानों से जुड़ी अनेक परियोजनाओं का सिलान्याज भी किया गया है साथियों जारखन में तेज विकास के लिए ये जरूरी है कि हाँ कानून व्यवस्ता अच्छी हो शाचन प्रशाचन इमांदार हो लेकिन जब से यहाँ जेमेम और कॉंग्रेस की परिवारवादी ब्रस्टाचारी और तुष्टी करणवाली सरकार बनी है में तब से सीतियां बहुत बिगडी है जेमेम का मतलब हो गया है जम करके खाओ जारखन में रंगदारी बढ़ती ही जा रही है तुष्टी करण के चलते गुष्पैट बढ़ती जा रही है और यहाँ जेमेम कॉंग्रेस के नेताओं का एक ही काम रह गया है अपनी तीजोरियां भरने का इन लोगों ने जारखन की जनता को लूट कर आपको लूट कर आपके पसीने की कमाई को लूट कर अपने लिए बे नामी संपत्यों के पहाड बना लिये हैं आपने देखी हैं ना यहां किस तरह नोटों की गड्डियां निकल रही हैं मैंनो तो अपनी आखों से कभी नोटों के ऐसे डेर देखे ही नहीं है पहली बार टीवी पे देखा क्या जारखन कमाल कर रहा है कोईले के डेर तो देखे थे नोटों के डेर देख रहे हैं और अभी बाबु लाली से उसे बड़िया वड़नन गिया है इसका भायो बहनों ये आपका पैसा है ये जारखन के गरीब आदिवासियों का पैसा है ये आपका पैसा है आपके बच्चों के भविश्य के लिए पैसा था इसे लूट लिया गया है क्या आप ऐसे लोगों को माप करोगे ऐसे लोगों को माप करोगे क्या ऐसी बेइमानी जारखन में चलने दोगे क्या आपका रुप्या कोई लूट ले आपको मंजूर है ऐसे ब्रस्टाचारियों के खिलाब कार्यवाई होनी चाहिए के नहीं होनी चाहिए उनकी जिन्दगी जेलों में जानी चाहिए के नहीं जानी चाहिए जो जन्ता का लूटा है वो लोटाना पड़ेगा ये मोदी की गारंटी है साथियों जम्मोदी ऐसे ब्रस्टाचारियों पर एक्षन लेता है तब ये लोग तरह तरह के बाहने बताते हैं ये लोग जांच से भाग रहे हैं क्योंकि लोग अपने कारणा में जांते हैं जेमेम और कॉंग्रेस ने आदिवासियों को सिर्फ और सिरफ वोट बैंक ही समझा है जार्खन में इतने जनजातिय परिवार है इतने प्रतिभाशाली नवजबान है ये लोग उनको कभी आगे नहीं बढ़ाएंगे ये इसलिए नहीं कर पाते क्योंकि परिवारवादी अपने ही परिवार की सोचते हैं जबकि मोदी जो भी कर रहा है वो आपके भविश्य के लिए कर रहा है आपके बच्चों के भविश्य के लिए कर रहा है आप मुझे बताईए ये जेमेम को चलाने वाले जो लोग है एक ही परिवार के हैक नहीं है वो अपने बच्चों का भला करेंगे के आपके बच्चों का भला करेंगे उनको अपने बच्चों की चिंता है के आपके बच्चों की चिंता है ये मोदी है आप ही मेरे परिवार जन है आपके बच्चों का भविश्य ये मारी कारण की है साथियों धनबाद और आसपास का एक खेत्र उद्यम्यों और समिकों का खेत्र है लेकिन मोदी आपके लिए जो भी योजना बनाता है ये इंडी गड़बंदन वाले उसका विरोध करते हैं क्या फिर उसमें अढंगे डालते हैं कोरोना काल में हमने मुप्त राशन की योजना शुरू की लेकिन इंडी गड़बंदन के लोग इसका भी विरोध कर रहे हैं इंडी गड़बंदन वाले चाहते हैं कि मुप्त अनाज देने वाली योजना बंद कर दी जाए आप मुझे बताईए भाई गरीब के घर का चूला जलता रहना चाहिए के नहीं आप मुझे बताईए चूला जलता रहना चाहिए के नहीं आप मुझे बताईए गरीब का बच्चा पेट भनने के बाद ही सोना चाहिए के नहीं सोना चाहिए क्या गरीब की सेवा मोदी को करनी चाहिए के नहीं करनी चाहिए ये इंडी गट बंदन वाले कितना ही दबाव बना ले लेकिन ये मोदी न जुकने वाला है न खटने वाला है ये मुपतन आज वाली जो गरीबों की योजना है न वो मोदी चालू रखेगा आगे भी चालू रखेगा ताकि गरीब के घर का चूला जलता रहे साथियों यहाँ जारखन क्या नेक भाई बहन दूसरे राज्यों में काम के लिए जाते हैं मेरे यहाँ गुजरात में तो मेरा बहुत लोगों से मिलना होता था मैं कभी सीमा पर जाता हूँ तो वहाँ पर भी काम करने वालों में मुझे मेरे जारखन के भाई बहन मिल जाते हैं ऐसे साथियों को उनको भी जहां हो वहाँ मुप्त राशन मिलता रहे हमने इसका भी इंतजाम किया हमने एक देश एक राशनकाड योजना बनाई है हम मेरे मज़्दूर साथियों को किसी नई जगह पर जाने पर नया राशनकाड नहीं बनाना पड़ता साथियों भारत को विक्सित बनाने में नारी शक्ती की महत्वप्ण भूमिका होने वाली है और मैं देख रहा था जब मैं फुली जीप में आ रहा था जितनी मात्रा में माताई बहने आचिरवाद दे रही थी यह अद्भूत रश्य था इतनी बड़ी तादाद में माताओ बहनों का आना वो भी अभी तो खाना खाना या पकाने का टाइम होता है तब आकर के मोदी को आथिरवाद देने के लिए आ जाएं यह कितना बड़ा प्यार है साथियों यह माताओ बहनों की सेवा बीते दर्स वर्षों में टॉइलेट हो गैस कनेक्शन हो बहनों की ऐसी अनेक समस्यों का समाधान भाजपा ने किया है भारतिये जनता पार्टी ने किया है उजवला की लाभारती बेनों को बहुत सस्ता गैस सिलिंडर भी बाजपा सरकार ही दे रही है अम्भोदी पानी की समस्या का समाधान करने में जूटा है लेकिन यहां इंडी गडबंदन की सरकार